हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे ही होंगे। मेरा नाम है Deepak, welcome back to K2K motovlogs। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे TVS Apache RTR 164V के NewModel के बारे में, जो finally Indian two wheeler market में ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है। सो अगर आपको Apache RTR 164V NewModel के बारे में सब कुछ जानना है तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, और अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर लो। अगर आपका किसी भी बाइक को लेके कोई भी डाउट है तो आप मुझे comment बॉक्स में पूछ सकते हो या फिर Instagram पे भी डीएम कर सकते हो। सो बिना टाइम वेस्ट किए चलो यार स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। दोस्तों टीवीएस ने आज ही के दिन यानी कि 8 अक्टूबर को TVS Apache RTR 164V के NewModel को यानी कि 2022 मॉडल को इंडियन टू व्हीलर मार्केट में ऑफिशियली लॉन्च कर दिया है। 164V के NewModel के अंदर काफ़ी सारे चेंजेस भी किए गए हैं और अभी इस बाइक के लुक्स भी पहले से काफ़ी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं इस बाइक के वेरिएंट्स के बारे में। दोस्तों RTR 164V के NewModel के तीन वेरिएंट्स हैं, जिसमें फर्स्ट वेरिएंट है जिसके अंदर फ्रंट और रियर में ड्रम ब्रेक देखने को मिलेंगे। सेकंड वेरिएंट है जिसके अंदर फ्रंट में डिस्क ब्रेक होगी और रियर में ड्रम ब्रेक होगा, और थर्ड वेरिएंट है जिसके अंदर फ्रंट और रियर दोनों साइड में डिस्क ब्रेक होगी। चेंजेस के बारे में अगर बात करें तो इस बाइक की हेडलाइट का डिजाइन भी चेंज कर दिया है टीवीएस ने, और साथ ही टीवीएस ने इस बाइक के अंदर मल्टीपल राइड मोड्स भी दिए हैं जो हमें RTR 204V और Apache RR 310 के अंदर देखने को मिलते हैं। साथ ही दोस्तों RTR 164V के NewModel के अंदर RTR 204V और Apache RR 310 के जैसे TVS Smart X Connect वाले सारे फीचर्स देखने को मिलेंगे, क्योंकि इस बाइक के अंदर ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और स्मार्टफोन कनेक्टिविटी दोनों फीचर्स दिए गए हैं। Apache RTR 164V के NewModel को टीवीएस ने 3 कलर वेरिएंट्स में लॉन्च किया है, जिसमें फर्स्ट है रेड, सेकंड है ब्लू और थर्ड है ब्लैक। अब फाइनली दोस्तों बात करते हैं इस बाइक के NewModel के प्राइस के बारे में। सो Apache RTR 164V 2022 मॉडल का स्टार्टिंग एक्स शोरूम प्राइस है one lakh fifteen thousand two hundred sixty five rupees, एक लाख पंद्रह हज़ार दो सौ पैंसठ रुपये इस बाइक के स्टार्टिंग वेरिएंट का प्राइस है। सेकंड वेरिएंट का प्राइस है एक लाख सत्रह हज़ार तीन सौ पचास रुपये और थर्ड वेरिएंट का एक्स शोरूम प्राइस है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड। और ऑन रोड प्राइस के बारे में अगर बात करें तो इस बाइक के स्टार्टिंग वेरिएंट का ऑन रोड प्राइस 1,30,000 के आसपास देखने को मिलेगा। और साथ ही दोस्तों TVS Apache RTR 164V के अंदर एक स्पेशल एडिशन भी ऑफर कर रही है, जिसका नाम है Apache RTR 164V SP और उसका एक्स शोरूम प्राइस है one lakh twenty one thousand three hundred, एक लाख इक्कीस हज़ार तीन सौ रुपये उस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस है। अब बात करते हैं स्पेशल एडिशन के फीचर्स के बारे में। सो Apache RTR 164V के स्पेशल एडिशन के अंदर 3 राइडिंग मोड्स दिए गए हैं, जो है अर्बन मोड, स्पोर्ट मोड और रेन मोड। और साथ ही इस बाइक के अंदर गियर शिफ्ट इंडिकेटर और रियर में रेडियल टायर भी दिया गया है। और साथ ही दोस्तों टॉप एंड वेरिएंट के अंदर TVS Smart X Connect features दिए गए हैं, जिसकी वजह से इस बाइक के अंदर स्मार्टफोन कनेक्टिविटी और ब्लूटूथ कनेक्टिविटी वाले फीचर्स देखने को मिलेंगे, जो हमें Apache RTR 204V के अंदर देखने को मिलते हैं। RTR 164V SP model matte black colour के अंदर देखने को मिलेगा, जिसके अंदर रेड कलर के अलॉय व्हील्स देखने को मिलेंगे, ड्यूअल टोन कलर्ड सीट देखने को मिलेगी जो कि रेड प्लस ब्लैक कलर में होगी। और साथ ही एसपी वेरिएंट के अंदर एडजस्टेबल ब्रेक लीवर और एडजस्टेबल क्लच लीवर भी देखने को मिलेगा। सो दोस्तों Apache RTR 164V SP variant के अंदर रेड कलर के अलॉय व्हील्स, एडजस्टेबल ब्रेक और clutch lever, newly designed seat, और मैट ब्लैक कलर, ये सभी चीजें देखने को मिलेंगी। और साथ में टीवीएस स्मार्ट कनेक्ट कंसोल भी देखने को मिलेगा। बाकी दोस्तों इस बाइक के अंदर कोई भी चेंज नहीं किया गया है। इस बाइक के अंदर वही सेम 159.7 सीसी का four stroke single cylinder oil cooled fuel injected BS six compliant engine है, जो मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है 17.63 पीएस की एट 9250 आरपीएम और मैक्सिमम टॉर्क प्रोड्यूस करता है 14.73 न्यूटन मीटर एट 7250 आरपीएम। और बाकी चेंजेस के बारे में अगर बात करें तो टीवीएस ने इस बाइक के फ्रंट लुक को भी चेंज कर दिया है। RTR 164V के NewModel के अंदर न्यूली डिजाइंड एलईडी हेडलाइट है, जिसमें एलईडी डीआरएल सेंटर में दिए गए हैं, जो देखने में काफी ज्यादा अच्छे लग रहे हैं। और दोस्तों इस बाइक के एलईडी हेडलाइट का डिजाइन पहले वाली बाइक से काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। ये bike Indian two wheeler market में Suzuki Gixxer, Yamaha FZS V three, Bajaj Pulsar N S one sixty और हीरो एक्सट्रीम 160R के साथ कम्पीट करती है। सो दोस्तों 160 सीसी सेगमेंट की बाइक के अंदर adjustable brake lever, adjustable clutch lever, Bluetooth connectivity, smartphone connectivity और रेड कलर के अलॉय व्हील्स, ये सभी फीचर्स देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों RTR 164V अपनी सेगमेंट के अंदर पहले से ही एक वैल्यू फॉर मनी मशीन है, जो अपनी सेगमेंट में मोस्ट पावरफुल मशीन है। और इस बाइक का NewModel देखने में पहले से भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। दोस्तों आपको RTR 164V का 2022 मॉडल देखने में कैसा लगा ये आप comment बॉक्स में ज़रूर बताना। सो आज की वीडियो में इतना ही। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर कुछ भी इस वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, और अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं कर रखा है तो Subscribe कर लो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then ride safe, drive safe.